भारत के अधिकान शेहरों में अस्थमा है केवल सांस लेना और छोड़ना सभी कम से कम इतनी खुशी के हक्तार हैं, है न? हमने कई लोगों का अस्थमा पूरी तरह से ठीक होते देखा है नमस्कारम सत्कुरू, मैं लंबे समय से अपने अस्थमा को दवा से कंट्रूल कर रहा हूँ अस्थमा को खत्म करने या कम से कम कम करने के लिए मैं क्या खर सकता हूँ? भारत के अधिकान शेहरों में अस्थमा है अगर आप दिल्ली में हैं, तो ये अकेली ऐसी जगा है जहां हवा दिखाई देती है ये अच्छा है, इतनी ज़रूरी चीज़ को देख पाना हवा इतनी घनी है कि दिखाई देती है अगर आपको पहले ही कोई समस्या है, तो शेहर आपके लिए ठीक नहीं है कम से कम गाउं में जाने का यही समय है ओ, मैं क्या करूँ, मैं नौकरी करता हूँ अगर सुभर शाम सांस की परिशानी हो तो नौकरी का क्या फाइदा? गाउं में पैसा कम मिलेगा, पर सांस अच्छी मिलेगा ये मेरी राय है कम से कम सांस से आसान होनी चाहिए, कुछ और नहीं तो है न? इतना सुख तो इनसान को मिल सकता है बस सांस लेना और छोड़ना, कम से कम इतने सुख के सभी हकदार है, है न? पर दुर्भाग्य से सभी बड़े शहरों में यही हो रहा है सांस लेना मुश्किल है आप देखेंगे, अगर आप ताजी हवा वाली जगा पर रहते हैं, तो आपका आस्थमा 25 से 30 प्रतिशत कम हो जाएगा बाहरी समस्या को दूर करने के बाद, अंदर की समस्या को संभालना संभव हो जाता है मनुश्य के रोग दो तरह के होते हैं संक्रामक रोग और स्थाई बिमारियां है संक्रामक रोग शरीर में तब होते हैं, जब एक बाहरी जीव आक्रमन करता है और परेशानी पैदा करता है, जिसे दवा से ठीक करना पड़ता है पर स्थाई बिमारी यानि हमारा शरीर ही समस्या पैदा कर रहा है सिस्टम खुद ही रोग बना रहा है क्योंकि समस्या अंदर पैदा की जा रही है, इसी लिए भीतरी समाधान खोजना बहुत जरूरी है Inner Engineering प्रक्रिया बस इसी के बारे में है कि आप अपने भीतर, बुद्धी और क्षमता के सबसे गहरे आयाम तक पहुँचें जो इस शरीर को पैदा कर सकती है ये सोचना और मानना कि मेरी सभी समस्याएं बाहरी कारणों से हुई है और समाधान भी बाहर है ये समस्या को सुलजाने का मुर्खता पूर्ण तरीका है डायबिटीज, उच्छरक्त चाप, रिदय रोग, अस्थमा, एलर्जी, मोटापा, खाने के विकार और ऐसे कई पुराने रोग जो सभी मूल रूप से अंदर से पैदा होते हैं इन सभी चीजों को अंदर से मिटाया जा सकता है अगर हम बस अपने सबसे भीतरी आयाम पर ध्यान के लिए राजी हूँ तो यदि आप दूद छोड़ दें, तो आप देखेंगे हमने देखा है कि कई लोगों को सिर्फ दूद या दूद से बनी चीजें खाने से अस्थमा होता है दूद छोड़ने से उनका दमा चला जाता है बहुत से लोगों की कम से कम 50% समस्या दूद से बनी चीजों से होती है अगर उसे हटा दें तो 50% ठीक हो जाएगा बाकी 50% आसानी से संभला जा सकता है दूद और दूद से बनी चीजें लेने से बलगम की समस्याईं ठीक नहीं होती ऐसी चीजों से कफ बहुत बढ़ जाता है ऐसे लोगों को केला, कठहल, पका हुआ चुकंदर नहीं खाना चाहिए आप कच्चा चुकंदर खा सकते हैं, पर पके हुए चुकंदर से बहुत बलगम बनता है एक और चीज जो दैनिक सेवन के लिए बहुत अच्छी है, वो है शेहद शेहद धर्ती का अकेला ऐसा पदार्थ है, जिसकी रासायनिक सनरचना इंसानी खून के बहुत करीब है खास कर उनके लिए जिने जाधा बलगम की समस्या है झाल